जय हिंद बच्चों, avakalaj के, के anuprayog पर हम लोग कुछ क्वेश्चन सवाल करने चल रहे हैं। यह क्वेश्चन जो लिए हैं यह 12th क्लास और NDA IIT JEE में बहुत बार पूछा गया है। तो हम आईआईटी के नज़र रखते हुए 12th का फोकस कर रहे हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है, कह रहा है एक पाइप से रेत 12 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकंड की दर से गिरी, गिर रही है। गिर करता गिरती रेत जमीन पर एक ऐसा शंकु बनाती है, शंकु बनाता मतलब एक मतलब कि आपका, अ, कोन बना रहा है, जिसकी ऊंचाई सदैव आधार की त्रिज्या का छठवां भाग है। मतलब कि जो ऊंचाई, उसका ऊंचाई जो हाइट है वो त्रिज्या का क्या है, छठवां भाग है। मतलब कि जो अगर हाइट बहुत ज़्यादा छः गुना उसका त्रिज्या उसका छः से भागा दे देंगे जब हाइट में, तो उसका आपको रेडियस आ जाएगा। तो रेत से बने शंकु की ऊंचाई किस दर से बढ़ रही है? कह रहा है कि उसका शंकु जो है, बालू जब गिर रहा उस पर, तो बालू जब गिर रहा तो उसके एकदम एक शंकु आकार बन रहा है उसमें, तो उसका ऊंचाई जो है ना किस दर से बढ़ती जा रही है, जबकि ऊंचाई उसका चार, जबकि उसका ऊंचाई चार सेंटीमीटर हो तब उस कंडीशन में। तो मेरे दोस्त जैसे कि मान लीजिए जब बालू गिराया जा रहा है, जब सैंड हम गिरा रहे हैं धरती पर, तो धरती पर जब गिराएंगे बालू को तो इस तरह के एक आकार बन रहा है। इसका जो रेट, इसका हाइट जो है, इसका हाइट बदल रहा है, इसका जो हाइट है ये बदल रहा है, एकदम बढ़ता है। जैसे बालू गिराएंगे तो धीरे धीरे यहाँ से बालू करते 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 इसका हाइट बढ़ते जाए। तो कह रहा है कि इसका हाइट जो बढ़ रहा है एकदम बढ़ते जा रहा है। तो उस कंडीशन पूछ रहा है कि जब इसका रेत का जो हाइट है चार सेंटीमीटर होगा, उस कंडीशन में क्या होगा। अब मेरे दोस्त यहाँ जानना जरूरी है कि जो रे-, रेडियस इसका जो है, मान लीजिए यहाँ पर एक्स अगर मान ले रहे हैं, यह एक्स, यहाँ से ऊंचाई जो है चार है वाई। आप जानते हैं कोन का जो वॉल्यूम हो जाएगा one by three X square, इसका हाइट वाई है, अब पाई ये हो जाएगा। और ध्यान देना जरूरी है कि इसमें एक संबंध दिया हुआ कि हाइट जो दिया हुआ है वह रेडियस का हाइट रेडियस का क्या है, छठवां भाग हो जाएगा। तो ये आपको दे दिया है, यही फॉर्म में लिख लिए। इसको क्या करेंगे, वैल्यू पुट कर देते, we equal to जो हो जाएगा मेरे दोस्त वन बाई थ्री एक्स के स्थान क्या करेंगे हम, वाई का स्थान मानेंगे तो x square into X by छः पाई। अब इसको हल कर ले रहे हैं, वन बाई अठारह पाई एक्स क्यूब हो जाएगा। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करें टाइम के रिस्पेक्ट में, तो d by d x d t तो हो जाएगा पाई अठारह गुना three x square d x.
टी, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर कह रहा है इसका रेट यह दिया हुआ है D V by D T जो दिया हुआ है, ये बारह सेंटीमीटर क्यूब के रफ्तार से इसको बढ़ते जा रहा है, इसका रेट चेंज कर रहा है, है ना। तो यह पूछ रहा है कि इसका जो हाइट ये क्या हो जाएगा, तो हाइट पर हम लोग को वर्क करते हैं। यह आपका आर जो है ना, आर को हम लोग हाइट नहीं में रेडियस माने हैं। तो यहाँ पर आप थोड़ा चेंज कर वाई इक्वल टू जो है एक्स बाई छः, तो यहाँ पर हो जाएगा D Y by D T equal to लिखेंगे तो वन बाई छः हो जाएगा, ये हो जाएगा। यहाँ पर मान रख देंगे तो इसका मान निकालना, यही आपका हाइट है, वाई आपको यहाँ पर हाइट लिया गया है मेरे दोस्त। तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ से इसका भाई बारह हो जाएगा आपका, जब D V by D T जब इसका जो मान दिया है यहाँ पर रखेंगे तो यह बारह, और यहाँ पर वन बाई छ बारह हो जाएगा आपका। यहाँ पर आपको अठारह दिया हुआ है पाई इंटू तीन, एक्स के मान कहाँ से लेकर आइएगा, एक्स के मान तो दिया नहीं, वाई इक्वल टू दिया हुआ एक्स बाई छः। तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि हाइट का हो जाएगा चार, जब हाइट जब चार होगा उस कंडीशन पूछ रहा है कि वह कहाँ उसका हाइट किस रेट से बढ़ रहा था। तो यहाँ पर जब हम चार के मान रखेंगे तो हो जाएगा एक्स के मान आपका चौबीस, एक्स के मान क्या हो जाएगा आपका चौबीस हो जाएगा, एक्स के मान क्या हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। अब क्या करेंगे मेरे दोस्त, यह जब एक्स का मान जब चौबीस होगा तो यहाँ पर मान पुट कर देंगे तो वह डी यहाँ पर हो जाएगा बारह पाई बाई अठारह तीन गुना चौबीस गुना चौबीस into D X by D. अब क्या हो जाएगा बारह गुना अठारह पाई इंटू तीन गुना चौबीस गुना चौबीस is equal to D X by D T. अब यहाँ से जो भी कटना है कटा लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका हाइट जो है किस रेट से चेंज कर रहा है, तो यहाँ से आपको हाइट अभी नहीं निकाला, यहाँ से निकालेंगे इसका हाइट के मान यहाँ पुट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा आपका छः into D O by D X. तो ये काटने वाला कटा लेंगे, बारह दूनी चौबीस या छतरी अठारह, छः चौका चौबीस, तीन कट जाएगा, तो ऊपर बच गया आपका वन, ये हो जाएगा एट पाई।
अगर करेंगे यहाँ पर वैल्यू यहाँ लेकर आएंगे तो हो जाएगा आठ चौ आठ चौक अड़तालीस, यहाँ पर अड़तालीस हो जाएगा जब भागा में जाएगा तो, मतलब कि D Y by D T, मतलब कि जो है इसका जो मान आ गया कि यह जो है वन बाई अड़तालीस पाई सेंटीमीटर पर सेकेंड के रफ्तार से इसका हाइट बदलेगा। तो मेरे दोस्त इसमें एक बहुत इजी था, बहुत मतलब कि आसानी तरीका से बनाया गया है। इसमें यह बताया गया है कि जो इसका जो मतलब कि हाइट जो है ना बदलाव हो रहा है। जैसे मान लें बालू जब गिर रहा है तो उसको हाइट में चेंजिंग आएगा। जी मान लो थोड़ा सा गिरा बालू तो थोड़ा उसको हाइट होगा, फिर बहुत ज़्यादा बालू गिर गया तो बहुत बड़ा ज़्यादा हाइट हो जाएगा। तो कह रहा उस कंडीशन पूछ रहा है कि उसका हाइट मतलब रेट क्या होगा जब उसको हाइट चार सेंटीमीटर हो गया है तो। आ कह रहा है इसका रेडियस जो है, रेडियस जो है इसका हाइट का क्या है, वह मतलब कि हाइट इसका वन सिक्स्थ है, मतलब कि इसका जो रेडियस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। तो I hope मेरे दोस्त यह बात को समझे होंगे। तो यह बहुत इजी क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन जो है, एक शंकु की आकार के एक पात्र का व्यास, व्यास मीन डायमीटर यहाँ दिया हुआ है, और ऊंचाई उसका गहराई जो है दस मीटर है। इसमें कह रहा है इसमें चार मीटर क्यूब मीटर पर सेकेंड की दर से पानी भरा जाता है। जैसे कि मतलब कि शंकु जो है इसमें पानी भरा जा रहा है। हो गया मेरे दोस्त। अब कह रहा है कि कोनिकल पार्ट में इसे पानी भरा जा रहा है इसमें, और जो रेट से गिर रहा है इसका चा इसका जो रेट है पानी का, पा, पानी कहाँ आता है, पानी जो आएगा वॉल्यूम है, पानी जो है आयतन है, वो आयतन घेरेगा। इसका मतलब पानी जो एक समय से ले रहा है कि मान लीजिए एक बूंद गिरा, दो बूंद गिरा, तीन बूंद गिरा, चार बूंद गिरा, यह समय ले रहा है कि एक सेकेंड दो सेकेंड। इसका मतलब कि जो वॉल्यूम बदलाव जो हो रहा है वो टाइम पे चल रहा है। यहाँ पर टाइम के अकॉर्डिंग दिया हुआ है। और कह रहा है कि चार मीटर क्यूब पर मिनट कह रहा है, सेकेंड के बाद चर्चा नहीं किया, मिनट कह दिया है। तो यह ध्यान देना जरूरी है मेरे दोस्त। अब कह रहा है कि उस कंडीशन के बाद चर्चा कर रहा है कि पानी जब बूंद भर रहा है तो वहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको जब भरेगा या शंकु कर लिया तो यहाँ पर इसका रेडियस जो दिया, मतलब कि पूरा इसका हाइट जो है इसका दस है, इसका हाइट जो है शंकु का इसका यहाँ से यहाँ तक इसका दस है, और इसका डायमीटर रेडियस इसका पाँच है। तो रेडियस हम क्या करें, एक वेरिएबल यहाँ पर एक्स ले लेंगे, यहाँ पर इसका हाइट जो है वाई ले लीजिए।
अब ध्यान देना जरूरी है क्योंकि इसका जो हाइट वेरिएबल कर रहा है कि पानी जब भरेगा तो पहले एक बूंद, दो बूंद, तीन बूंद, चार बूंद ऐसे गिरते हैं, तो उसका जो मतलब कि उसका रेडियस में बदलाव आएगा और साथ में साथ जो है कि उसका जो हाइट भी बदलेगा। तो इसलिए क्या करना, ये वेरिएबल लेना पड़ा कि उसका आयतन में जो बदलाव आएगा, आयतन बदलेगा, उसका रेडियस और उसका हाइट पर बदलेगा। तो मेरे दोस्त समय के साथ तो बदलेगा, इसका हाइट और मतलब कि रेडियस भी बदलने वाला है। तो अब ध्यान देना जरूरी है। तो यह अब कह रहा है कि यहाँ पर मान लिए, अब ध्यान ध्यान देना जरूरी है कि यह एक ट्रायंगल बन गया, इसका ट्रायंगल का नाम भी लीजिएगा तो बन जाएगा। देखिए ट्रायंगल हो गया, यह ट्रायंगल जो हो गया मेरे दोस्त ट्रायंगल, तो इसमें क्या करेंगे, यह दोनों का दोनों समरूप है, सिमिलर हो जाएगा ट्रायंगल। ट्रायंगल निकाल लीजिए, जब यहाँ से एकदम प्यार से देखिए, यहाँ से एक ट्रायंगल जब ले लीजिएगा, एक ये सिमिलर हो गया, नहीं सिमिलर हो जाएगा। तो सिमिलर जब हो जाएगा तो यहाँ से यहाँ तक के हाइट जो दिया है दस, यहाँ से इसका पाँच दे दिया है, यह एक्स दे दिया है, वाई दे दिया है। जब सिमिलर हो गया तो क्या करेंगे, बड़का रेडियस बाई बड़का हाइट, छोटका रेडियस बाई छोटका हाइट ले लिए। अब क्या करेंगे मेरे दोस्त, अब क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वन बाई दो इक्वल टू हो जाएगा एक्स बाई वाई, मतलब कि यहाँ पर निकालेंगे वाई के जब मान निकालेंगे तो टू एक्स हो जाएगा। और यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि किस दर से बढ़ रहा है, है ना, पानी की स्तर जो है किस दर से बढ़ रहा है। तो पानी का स्तर जो है किस दर से बढ़ रहा है, इसका मतलब कि इसमें जो है हाइट के बारे में चर्चा कर रहा है। तो हम हाइट जो है मेरे दोस्त वह माने हैं हम वाई, तो यह वाई के रिलेटेड मानेंगे। इसका मतलब कि हम यहाँ पर वाई बाई एक्स यहाँ पर रख लेंगे और एक्स को रिमूव कर देंगे। तो यहाँ से जो आएगा वेरिएबल जो होगा वॉल्यूम जो हो जाएगा pi by three x square y, यहाँ पर एक्स के मान हटा लेंगे तो ये हो जाएगा pi by three y by two का स्क्वायर गुना वाई, तो हो जाएगा pi by three y square by four into y. तो ये हो जाएगा मेरे दोस्त पाई वाई क्यूब बाई बारह, ये बारह हो गया। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे, है ना, इसको हम लोग avakalaj करेंगे कि किस दर से यह बढ़ रहा है, आयतन बढ़ रहा है जो यह समय के अनुसार बढ़ रहा है। कि मान ले पहला बूंद, तीसरा बूंद, चौथा बूंद, इस तरह जो बूंद गिर रहा है तो उसमें समय लग रहा है। तो इसका मतलब कि आयतन जो बदल रहा है वो समय पर चल रहा है। इसका मतलब कि हम जब D A by D D V by D T जब करेंगे तो यह चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पाई बारह गुना तीन y D V D Y by D T, क्योंकि इसका हाइट जो बदलेगा समय के अनुसार हाइट भी इसका बदलेगा।
तो ये हो गया मेरे दोस्त, यह इसका मान दिया है किस रेट से बदल रहा है। तो ये दिया आपका कितना दिया है, चार metre cube by minute is equal to pi बारह इंटू तीन y square d y by D T. अब यहाँ पर इसका मान जो है, यहाँ पर हम मान इसका दिया हुआ है, इसका गहराई दिया है, मतलब कि हाइट दे दिया यहाँ पर, यहाँ पर दिया गहराई बारह बाई दो गुना तीन गुना हो जाएगा, यहाँ पर रखेंगे छः, छः गुना छः D Y by D T, यहाँ चार। तो यहाँ पर गुना कर लेंगे मेरे दोस्त, यहाँ पर जब गुना करेंगे तो ये कट जाएगा, कटा लेंगे पहले, तो ये हो जाएगा चार यहाँ पर आएगा, चार से काटा देंगे यह तीन हो जाएगा, यह दो, दो से कटा देंगे दो, यह हो जाएगा तीन, तो चार इक्वल टू हो जाएगा नौ pi into D Y by D T. यहाँ पर हो जाएगा चार बाई नौ पाई, चार बाई नौ pi equal to D by D T. मतलब कि इसका जो दर है, जो रेट बदल रहा है, वह चार बाई नौ पाई, चार बाई नौ पाई मीटर पर मिनट से बदल रहा है। तो मेरे दोस्त ये बहुत क्वेश्चन इजी है। यह बता रहा है कि जो पानी जो गिर रहा है बूंद बूंद करके, तो उसको जो आयतन बदल रहा है उसका हाइट, आयतन जब बदल रहा है समय के अनुसार, और जब समय जब आयतन बदल रहा है तो उसका हाइट भी बदलेगा। जैसे मान लीजिए जब हम ग्लास में पानी भरते हैं, चाहे टब में पानी भरते हैं, तो वह धीरे धीरे पानी गिरता है ना नल से, तो उसी तरह जब उसका आयतन बदलते जाता है उसी तरह का उसका जब हाइट बदलेगा, तो उसी तरह क्वेश्चन दिया है, समय के अनुसार पे दिया है, तो यह समय के आधार पर हम निकाल लिए। आई होप मेरे दोस्त समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दीर्घवृत्त, दीर्घवृत्त मीन्स होता है इलिप्स, एक दीर्घवृत्त है, इस तरह का दीर्घवृत्त। आ कह रहा है कि इसका दिया है, इसका इक्वेशन जो दिया हुआ सोलह एक्स स्क्वायर प्लस नौ वाई स्क्वायर इक्वल टू चार सौ हो गया। कि, कि किन बिंदुओं पर वाई निर्देशांक मतलब कि वाई एक्सिस उसी दर से घटता है जिस दर से एक्स निर्देशांक बढ़ता है, मतलब कि एक्स जो है ना वाई जो है घटेगा, वाई का दर है घटने लगा और एक्स का दर क्या होगा बढ़ने लगा। यही बता रहा है कि y जितना दर से घट रहेगा, इसका मतलब D Y by D T जो है यहाँ पर माइनस है, आया D Y by D X by D T जो है ये प्लस है, परंतु दोनों के एक जैसा है। इसका मतलब D Y by D X यहाँ पर जो बदल रहा है वह, वह माइनस साइन लेके आ जा रहा है। इसका मेरे दोस्त यह हो जाएगा आपका, इसका मतलब D Y by D T, D Y by D X equal to है टी टी कट जाएगा, तो यहाँ पर आपको आ जाएगा माइनस वन।
एक हम वैल्यू निकाल लिए जो आपको काम आने वाला है। अब क्या करेंगे, यह जो बदल रहा है इसका जो है मतलब कि जो आपका इलिप्स जो है मतलब कि दीर्घवृत्त जो है इसका जो है ना बदल रहा है, यह बदल रहा है इसका जो मतलब कि कभी यह मतलब कि इसका जो यह जो है इसका हाइट जो है इसका मतलब कि वाई के मान घट रहा है, आ यह बढ़ मतलब कि एक आगे चल के घटते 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 वाई क्या हो जाएगा, पूरा छोटा हो जाएगा टेंस टू जीरो, आ यह पूरा बड़ा हो जाएगा। आ इसका मतलब कि यह एक कभी इस कंडीशन में भी आ, आ सकता है कि वह एक लाइन बन जाएगा, उस कंडीशन में भी आएगा कि क्या हो जाएगा, यह एक इलिप्स जो है दीर्घवृत्त जो है एक रेखा बन जाएगा, इस पर आ जाएगा, यह घटते घटते यहाँ पर आएगा ना, यहाँ पर आ जाएगा, आ यह क्या था बढ़ते बढ़ते पूरा चल जाएगा, अनंत तक चल जाएगा मेरे दोस्त। तो यह बढ़ेगा तो इसका मतलब रेट बदल रहा है, इसका दर बदल रहा है कि किस दर से ये घट रहा है और किस दर से ये बढ़ रहा है, किस दर से घट रहा है वाई, वाई के मान और किस दर से एक्स के मान आपका ये बढ़ रहा है। तो हम लोग इसका मतलब कि यह रेट पे चल रहा था, ये हो जाएगा सोलह है ना गुना एक्स टू एक्स हो जाएगा d x by d t, क्योंकि ये भी रेट चल रहा था, प्लस यह हो जाएगा नौ गुना two y d y by d t is equal to zero. अब क्या करेंगे, बत्तीस x plus d d x by d t plus ये हो जाएगा अट्ठारह y d d y by d t equal to zero. अब थोड़ा इसको अलग ले जा रहे हैं मेरे दोस्त। अब क्या करेंगे, यहाँ पर बत्तीस x d y x by d t equal to इधर ले जाएंगे तो हो जाएगा अट्ठारह y d y by d t. अब क्या करेंगे, इसको जो है यहाँ से टी टी कटा देंगे, D D D T D T जो है कैंसिल कर दिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा आपका बत्तीस d x equal to minus अट्ठारह वाई डी वाई। अब यहाँ पर देखिए वैल्यू निकालने के लिए हम ऐसा किए हैं जो रेट से हम लोग कटा दिए, परंतु ऐसे नहीं होता है, यहाँ पर सॉल्व करना हम लोगों का इसीलिए किए हैं। अब ध्यान देना जरूरी है, यहाँ पर इसका जो मान है यहाँ पर चेंज करते हैं तो हो जाएगा बत्तीस x is equal to minus अट्ठारह y d y by d x. यहाँ पर इसका जो मान है माइनस वन आया है, तो ये हो जाएगा आपका बत्तीस x is equal to minus अठारह वाई गुना minus one, minus I into minus हो जाएगा प्लस मेरे दोस्त, तो अठारह वाई इज इक्वल टू हो जाएगा बत्तीस एक्स। यहाँ पर कटा लेंगे, ये हो जाएगा आपका सोलह या नौ, तो होगा सोलह एक्स बाई now is equal to Y.
अब मेरे दोस्त आगे की ओर बढ़ते हैं। यह मान जो है, अगर यह जो मान जो है अगर इसको इक्वेशन में पुट करते हैं तो हम लोग को आगे कुछ ना कुछ आने वाला है। तो सोलह एक्स स्क्वायर प्लस नौ गुना वाई के मान पुट करें हैं, ये आपको आ जाएगा चार सौ। तो ये हो जाएगा, ध्यान देंगे तो ये हो जाएगा आपका सोलह एक्स स्क्वायर, तो नौ गुना ये हो जाएगा दो सौ छप्पन एक्स स्क्वायर बाई इक्यासी। तो ये कट जाएगा नौ से नौ हो जाएगा, ये नौ गुना करेंगे तो हो जाएगा आपका पच्चीस ले नौ ले गुना करेंगे सोलह एक सौ चौवालीस एक्स स्क्वायर प्लस दो सौ छप्पन बाई हो जाएगा नौ मेरे दोस्त इक्वल टू चार सौ। अब यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा सा स्पेस ले ले रहे हैं और क्या अगर एक सौ चौवालीस और दो सौ छप्पन होता है चार सौ, तो चार सौ एक्स स्क्वायर बाई now equal to चार सौ, ये कट जाएगा चार सौ चार सौ हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बाई now equal to one, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा नौ, एक्स इक्वल टू हो जाएगा माइनस प्लस तीन। इसका मतलब कि यह आपका एक्स के मान आ गया मेरे दोस्त। अब करें वाई के मान निकालेंगे, वाई इक्वल टू यहाँ पर है सोलह एक्स बाई नौ, यहाँ पर रखेंगे इसका माइनस प्लस तीन, ती हो जाएगा कट जाएगा, ती हो जाएगा आपका माइनस सोलह बाई माइनस प्लस सोलह बाई ये आ जाएगा। मतलब कोऑर्डिनेट जो आएगा इसमें चार कोऑर्डिनेट आएगा। देखिए कब कब आएगा, जब x का माइनस प्लस आया है तो y के माइनस प्लस आएगा, तो इसमें से चार कोऑर्डिनेट बनेगा मेरे दोस्त। तो I hope देखिए एक क्वेश्चन जो था बहुत अच्छा क्वेश्चन था कि अब शीशा क्या कर रहा था, अब शीशा जो था, अब शीशा आप समझते हैं ऑर्डिनेट जो था, ऑर्डिनेट मीन्स वाई एक्सिस डिक्रीज कर रहा था, घट रहा था। और कह रहा है कि अब शीशा जो था एक्स एक्सिस वह बढ़ रहा था, इंक्रीज कर रहा था। मतलब कि यह पॉइंट था कि यह जो यह बढ़ रहा था एक्स एक्सिस और इसमें वाई एक्सिस घट रहा था, इसमें रेट टाइम पर निर्देश कर दिया। तो मेरे दोस्त यह समझ गए, अगर बच्चा टाइम पर नहीं भी ले रहा है तो वाई और एक्स के रिलेटेड भी ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर रेट जो है ना टाइमिंग तो दिया नहीं, बट हम लोग थोड़ा सा सोच लेते हैं एक्सटर्नल के भाई टाइम ले लेते हैं तो थोड़ा ईजी हो जाता है। तो इसलिए मेरे दोस्त आपको अच्छा लगा होगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है मेरे दोस्त, कह रहा है कि एक पाँच मीटर लंबी सीढ़ी दीवार के सहारे झुकी हुई है, जिसकी ऊपरी छोर समतल जमीन से तीन मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, मतलब कि जो ऊपरी छोर है तीन मीटर की ऊंचाई पर स्थित है तथा दूसरी छोर जमीन पर स्थित है। यदि सीढ़ी सरकती शुरू करती है तो दिखाएं कि दिखाएं कि बाहर की ओर निचले छोर की गति नीचे आने वाली ऊपर छोर की गति इतना है। कह रहा है ना कि बाहर का जो गति है, जो बाहर की से मान लीजिए कि यह आपका बन गया, ये आपका यह दीवार पर सीढ़ी लगा दिया गया, जिसका जो यह मान नहीं दिया है, यह मान आपका दे दिया है, है ना। आ यह आपका मान दे दिया है पाँच मीटर, सीढ़ी जो है पाँच मीटर का है। यह क्या हो रहा है कि यह ऐसे घसक रहा है, मतलब कि वाई धीरे धीरे ऐसे घसकते जा रहा है, नहीं होता है गिर नहीं कोई पकड़ता है ना, जैसे सीढ़ी हम लगाते हैं, अब भाई तो थोड़ा सा पकड़ लीजिए ना, नहीं तो गिर जाएंगे, मतलब घसक रहा है, सीढ़ी घसक जाएगा तो गिर जाइएगा ना, उसी तरह घसक रहा है। इसका मतलब कह सकते हैं कि वाई के मान धीरे घट रहा है, आई एक्स के मान धीरे धीरे बढ़ रहा है। इसका मतलब कि जो आप लिख सकते हैं d y by d x है ना, यह माइनस वन हो जाएगा, नहीं वन नहीं लिख सकते हैं, d y by d t जो लिखेंगे माइनस लिखेंगे, माइनस लगा और d x by d t जो हो जाएगा प्लस लिखेंगे, यह प्लस हो जाएगा यह माइनस हो जाएगा, ये बढ़ रहा है ये घट रहा है, यही कह रहा है। अब कह रहा है कि यहाँ पर क्या करेंगे मेरे दोस्त, यहाँ पर इसको मान लेंगे हम एक्स, वाई है, वाई है ना, वाई एक्स है तो वाई एक्स एक्स, तो x square plus y square equal to पच्चीस अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम। तो यहाँ लगा लेंगे इसको, जब रेट चेंज कर रहा है, घट बढ़ रहा है, तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, डिफ्रेंसिएशन का यूज करेंगे। एप्लीकेशन अब का था एम्प्लेटिक फार्मूला का, एम्प्लेटिक फार्मूला आप लोग जानते होंगे, तो यहाँ पर चेंज कर देगा, समय के साथ चेंज करवा दे रहे हैं, एक्स के साथ चेंज करवा दे रहे हैं। जब यह घटेगा तो ये बढ़ेगा, तो ये हो जाएगा आपका d x plus d x y square equal to zero हो जाएगा। तो यहाँ पर two x plus two y d y by d x equal to zero हो गया। अब कह रहे हैं यहाँ पर कि इसका जो मान है, यहाँ पर ध्यान देना जरूरी है कि इसका जो मान है यह घट रहा है यह बढ़ रहा है। तो यह कह रहा है कि यहाँ पर देख रहा है ना, कह रहा है कि ऊंचाई जो है यदि सीढ़ी सरकती शुरू करती है तो दिखाने, दिखाइए कि बाहर की ओर नीचे छोर की गति, नीचे आने वाली गति की छोर इतना से रफ्तार से जा रही है। तो ये भाई कैसे दिखा पाएंगे, ये तो मालूम नहीं चल रहा है। तो आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं तब मालूम चलेगा। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका d y by d x equal to हो जाएगा माइनस टू एक्स बाई यह बाई वाई। तो यह आपका हो जाएगा हो गया। आप जानते हैं कि डी वाई बाई जो डी एक्स जो है माइनस आएगा, यह इंडिकेट कर रहा है कि वाई के मान घटने वाला है, आई एक्स के मान बढ़ने वाला है। यहाँ पर माइनस आ रहा है तो यहाँ पर D Y by D x जो आपको आ गया, यहाँ माइनस आया तो वहाँ पर घबराने के बाद नहीं है। यहाँ पर देखते हैं कि जो उस कंडीशन की चर्चा कर रहा है कि जब मान लीजिए वह जो है, जब y के मान तीन था तो वहाँ पर x के मान चार हो जाएगा। जब y के मान जब तीन था उस कंडीशन में तो y के मान हो जाएगा आपका, y के मान तीन तो x के मान चार हो जाएगा। तो यहाँ पर dy हो जाएगा तो यहाँ पर माइनस चार बाई तीन हो जाएगा। तो dy by D x जो हो जाएगा आपका माइनस चार बाई तीन, यह बता रहा है केवल कि यह आपका रेट घट रहा है, ये घटने वाला प्रक्रिया कर रहा है, है ना। तो I hope मेरे दोस्त ये समझे होंगे, बहुत क्वेश्चन आसान था। इसमें था कि वाई, वाई जो था आपका ऑर्डिनेट एक्सेस घट रहा था, सीढ़ी जो तो फिसल रही थी और धरती पे गिरते जा रही थी धीरे धीरे। सीढ़ी जो है फिसल रही थी और धरती पे सोते जा रही थी, सोते जा रही थी, ये धरती पर सोते जा रही है। तो यहाँ पर यह मान घटते जा रहा है, इसका मान घटते जा रहा है, घटते जा रहा है, घटते जा रहा है वाई का मान, और इसका मान बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। इसका मतलब डी बाई डी, अगर D Y by D D T के कंसेप्ट लेते हैं यहाँ पर तो यह डिक्रीज करेगा, यहाँ पर D X by D T के काम लेंगे तो यहाँ पर इंक्रीज करेगा, यही बात कर रहे हैं। तो मेरे दोस्त आपको अच्छा लगा वो क्वेश्चंस, आगे की ओर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसलिए और भी अच्छा लगेगा आपको। कह रहा है कि एक घन का आयतन आठ सेंटीमीटर सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड की दर से बढ़ रही है। मतलब कि आयत एक जानते हैं आप घन कैसे होता है, तो घन का जो है ना बढ़ रहा है इसका होता है कि इसका जो है बढ़ रहा है, एकदम छोटा था पहले और धीरे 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 बढ़ने लगा, एकदम बढ़ने लगा, तो बढ़ रहा है। कह रहा है कि पृष्ठीय क्षेत्रफल किस तेजी से बढ़ेगा, कह रहा है कि इसका जो पृष्ठ पार्ट है, मतलब कि पृष्ठ पार्ट मीन्स होता है क्या बाहरी क्षेत्रफल, इसका किस रेट से बढ़ेगा। जब भाई आयतन अब जब बदल रहा है, है ना, तो इसका मतलब कि इसका एरिया भी बदलेगा। तो कह रहा है कि पृष्ठीय जो है ना कर्व, इसका कर्व एरिया जो है कैसे बदलेगा इसको बताना है, है ना। जबकि इसके किनारों की किनारों की लंबाई 12 सेंटीमीटर है, जो किनारे हैं इसका जो एज्ड है इसका मतलब कि एरिया आपका मतलब कि बारह सेंटीमीटर बारह सेंटीमीटर है, तो बताना है। तो आगे बढ़ते हैं। तो आप जानते हैं कि इसका जो एरिया जो होता है इसका जो है तो सरफेस एरिया इंक्रीजेज, सरफेस एरिया जो हो जाएगा इसका फोर ए स्क्वायर हो गया। अब देखिए यहाँ टोटल सरफेस एरिया नहीं ले रहा है तो टोटल सरफेस एरिया यहाँ पे लेना पड़ेगा, यह सरफेस एरिया बोल दिया है तो छः ए स्क्वायर और एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब ध्यान दीजिए इसको एरिया करेंगे D A by D T, छः इंटू हो जाएगा two x d x by d t, क्योंकि समय के अनुसार यह दिया हुआ है कि बदल रहा है। तो यहाँ पर एरिया जो है आपका निकाल ली किस तरह बदल रहा है। यहाँ वॉल्यूम जो हो जाएगा आपका v equal to हो जाएगा x cube, d v by d t equal to हो जाएगा three x square d x by d t. अब इसका मान जो दिया है d v by d t के मान दिया है आठ, तो इसका मान हो जाएगा आठ d x by d t, यहाँ पर हो जाएगा आठ बाई तीन x square equal to d x by d t. इसका मान क्या करेंगे यहाँ पर रख देंगे, तो d A d x d A by d t equal to हो जाएगा बारह एक्स गुना आठ बाई तीन एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर से एक्स वो कट जाएगा तो एक्स बचेगा, यहाँ से हो जाएगा आपका चार तीन बारह, चार हो जाएगा, तो आठ चौका बत्तीस बाई एक्स। आई तो ये आपको आ गया D A by D T equal to हो जाएगा मेरे दोस्त बत्तीस एक्स बत्तीस बाई एक्स। एक्स के मान जो दिया आपका बारह दिया हुआ है, इसका मान तो बारह कटा देंगे, आठ चौका बत्तीस आठ बाई तीन, मतलब कि एरिया जो है बदलेगा इसका आठ बाई तीन सेंटीमीटर स्क्वायर बाय पर सेकेंड से बढ़ेगा। तो मेरे दोस्त यह समझना है इसमें क्या कह रहा है क्वेश्चन, एक बार और समझाते हैं। कह रहे जिसे क्यूब है, है ना, घन है, उसका आयतन ऐसे था, धीरे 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 बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, पूरा बड़ा होते जा रहा है। अब यह कह रहा है कि जब मान लीजिए बढ़ेगा वो, मतलब कि छोटा था तो उसका एरिया क्षेत्रफल जो छोटा था सरफेस एरिया, तो जब बढ़ेगा तो उसका सरफेस एरिया निश्चित रूप से बदलेगा, परंतु किस रेट से बढ़ेगा वो एरिया, वॉल्यूम तो दे दिया किस रेट से बढ़ेगा, मतलब कि एरिया किस रेट से बढ़ेगा यह बताना है। तो हम क्या करें, एरिया का लिख ले, एरिया लिख लीजिए सरफेस एरिया इसका, उसके वॉल्यूम लिख लीजिए, डिफ्रेंशिएट कर दे विथ रिस्पेक्ट टू टाइम से, डिफ्रेंशिएट करने के बाद हम लोग D D x by D T निकाल कर इसमें पुट कर दिए तो आपको आठ आया आठ बाई तीन सेंटीमीटर स्क्वायर बाई पर सेकेंड। तो आई होप मेरे दोस्त समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यह भी क्वेश्चन बहुत मजेदार है, जितना क्वेश्चन लिया गया है यह बहुत बार मतलब कि ट्वेल्थ में और साथ में साथ जेईई मेन तक NDA में बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ, तो सोचे कि आपको स्पेशलिस्ट आप लोगों के लिए बताया जाए कि आप लोग अच्छे से अच्छे मार्क्स लाने के लिए इच्छुक हो जाएं। अब कह रहा है कि गोलीय पिंड, कह रहा है कि गोल पिंडीय बुलबुल का पृष्ठ क्षेत्रफल इतना है। देखते हैं कभी कभी बुलबुलाता है ना, जिस पानी में हम कुछ देखते हैं, कोई चीज़ मारते हैं तो हमें बुलबुला छोड़ता है ना, कि दर से बढ़ रहा है, पूरा बुला छोड़ा, थोड़ा थोड़ा बुलबुला था, धीरे धीरे बढ़ने लगा वो, है ना। बुलबुला देखते हैं थोड़ा सा निकलता है, फिर धीरे फुट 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 फैलता है। जैसे हम लोग मान लें चिल गलूँगा वो जब खाता है कोई बच्चा तो क्या करता है, मुंह में लेकर फुलाता है, तो उसी तरह से वो बुलबुला उसका निकल रहा है। बुलबुले का आयतन किस दर से बढ़ेगा? कह के क्षेत्रफल तो इस रेट से बढ़ रहा है उसका, परंतु इसका आयतन किस दर से बढ़ेगा? तो ध्यान आपको थोड़ा सा गेस करिएगा, थोड़ा सा बुलबुला जो रहता है ना वो एक लगता है ना कि वह जो है स्फेरिकल है, स्फेरिकल जैसा रहता है, नहीं गोल रहता है, स्फेरिकल टाइप का रहता है। अब कह रहा है कि जब स्फेरिकल है, और लिख भी दिया है गोलीय पिंडीय बुलबुला, तो यह आपका स्फेरिकल है, तो स्फेरिकल का हम लोग क्या करेंगे, कंसेप्ट लगाएंगे। तो इसका एरिया जो हो जाएगा ए इक्वल टू हो जाएगा four x four pi x square D A D A by D T equal to यहाँ पर four x into two x D D x by D T. इसका मान जो दिया है यहाँ पर दो centimetre per second equal to four A four तो हो जाएगा आठ x D x by D T, इधर भेज देंगे तो टू हो जाएगा आठ एक्स एक्स आठ पाई एक्स, तो ये हो जाएगा, कट जाएगा तो हो जाएगा one by four pi x equal to D x by D T. Volume जो हो जाएगा इसका four by three pi x cube, तो हो जाएगा D V by D T. जब डिफ्रेंशिएट इसको कर देंगे, इसका जो मतलब कि जो बुलबुला है इसका वॉल्यूम तो लिख लिए, अब डिफ्रेंशिएट की जो जो बुलबुला है कैसे उसका मतलब कि बढ़ रहा है, बढ़ते जाएगा, उसका किस रेट से बढ़ रहा है, किस दर से बढ़ रहा है, उसका उसका वॉल्यूम का, का आकार जो है कैसे बदल रहा है, वह निकाल रहे हैं। अब यहाँ पर फोर बाई थ्री पाई आई हो जाएगा आपका three x square D x by D T. यहाँ से निकाले इसका D x by D T के मान यहाँ पर रख देंगे तो ये हो जाएगा थ्री थ्री कट जाएगा तो four pi x square into one by four pi x, तो कट जाएगा यह एक्स एक्स बच जाएगा, फोर पाई फोर कट करेगा, कट जाएगा तो वन बाई एक्स हो जाएगा D V by D T equal to one by x. तो मेरे दोस्त आगे को बढ़ते हैं तो D V by D T equal to one by x आ गया। एक्स का था रेडियस, एक्स का था रेडियस, रेडियस यहाँ पर का था उस समय के बताना है कि उसका मतलब कि किस दर से बढ़ रहा है, जब वह उसका आयतन जो है, आयतन का जो जब वह एक गोलीय गोलीय जो मतलब कि स्फेरिकल जो बुलबुला है उस कंडीशन में उसका वॉल्यूम का रेट बताना है जब उसका रेडियस छः सेंटीमीटर हो जाता है, वन बाई हो जाएगा छः सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, यह मतलब कि आपका हो जाएगा। तो I hope मेरे दोस्त बहुत इजी था, यह बुलबुला का क्वेश्चन था। देखते हैं क्वेश्चन कहाँ से कहाँ पूछता है। देखिए यह सब जो है जितना क्वेश्चन जो है हम लोग पर डे अपने जीवन लाइफ में उपयोग करते हैं, देखते हैं और उसी से रिलेटेड क्वेश्चन दिया हुआ है। तो यह आई होप आप भी इस पर क्वेश्चन बना सकते हैं, खुद से क्वेश्चन बना सकते हैं, क्योंकि जितना क्वेश्चन जो है ना ये हमारे जीवन चर्या से जुड़ा हुआ है। अपने जीवन लाइफ में जो है इसका इस्तेमाल कहीं ना कहीं हम लोग देखे हुए क्वेश्चन ये सब है। ये अपने मतलब कि बस ऐसे क्वेश्चन नहीं देखे हुए, बल्कि ये जितना एप्लीकेशन जो है इसका ये हम लोग देखे हुए हैं। देखते कभी कभी बुलबुला बढ़ता है, कभी कभी मान लीजिए देखते हैं कि सीढ़ी घसकने लगता है, है ना। देखते हैं कभी कभी दे, देखते हैं कि मतलब कि क्या होता है, रोटी मम्मी पकाती है तो उसका रोटी फूलता है, उसका रोटी फूलने लगता है। तो इस तरीक़ा से जो भी है मतलब हम हमारे जीवनचर्या से जुड़ दिया है कि हम लोग प्रति अपने लाइफ में ये घटता है, डेली लाइफ से यह घटता है, एवरीडे लाइफ से इस घटता हुआ घटना को जोड़ दिया क्वेश्चन से, तो बहुत अच्छा लग रहा होगा कि आप समझ में भी आ, आ रहा होगा। बहुत मज़ेदार ये सब क्वेश्चन है आज जो मतलब कि बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछ लेता है, बहुत बार पूछा हुआ है, तो आपको बहुत अच्छा लगा मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। कह रहा एक गुब्बारा जो सदैव गोलाकार रहता है, गुब्बारा तो इसे देखते हुए कोई लमकार रहता है, है ना, तो कोई गोला रहता है। तो यह कह रहा है कि हमेशा, सदैव मीन्स होता है हमेशा, ऑलवेज, ऑलवेज रिमेन स्फेरिकल, कि त्रिज्या परिवर्तनशील है। त्रिज्या का इसका बदल रहा है, इसका जो रेडियस है यह हमेशा चेंज कर रहा है, बदल रहा है, वेरिएबल है। इसका रेडियस क्या है, वेरिएबल कर दिया, बदल रहा है इसका रेडियस, रुकने वाला नहीं है, बदल रहा है इसका। हम देखते हैं गुब्बारा जब फुलाता है तो तो धीरे धीरे फूलने लगता है पूरा, और हमारे छोटा थोड़ा सा खींच लेते हैं ना तो थोड़ा पुचक जाता है। तो उसी तरह से इसका परिवर्तनशील है, बढ़ते जा रहा है। त्रिज्या की अपेक्षा आयतन में परिवर्तन की दर ज्ञात कीजिए। कह रहा है ना कि त्रिज्या की अपेक्षा मतलब कि रिस्पेक्ट टू, है ना, रिस्पेक्ट टू रेडियस मतलब कि D V Y T R, यह रेट बताना है। कब बताना है कि जब त्रिज्या उसका 10 सेंटीमीटर पूरा फुला फुला करके कहिए 10 सेंटीमीटर जब हम चौपा देंगे उसको रेडियस, तब उस कंडीशन बताना है कि इसका जो है ना दर क्या है, इसका आयतन का दर किस तरह बढ़ रहा था वो बताना है। तो आई I hope मेरे दोस्त समझ गए होंगे। तो जो अभी जो है सदैव गोलाकार जो है मतलब कि स्फेरिकल है, तो इसका वॉल्यूम निकालेंगे, वॉल्यूम हो जाएगा फोर बाई थ्री पाई, और इसके रेडियस को एक्स मान लेते हैं, क्यू हो जाएगा। इसको रेडियस के अनुसार वेरिएबल बनाना है तो D V by D X equal to हो जाएगा four by three into pi x three x square D x D x by D x, तो ये हो जाएगा four by three x x three x हो जाएगा आपका, ये कट जाएगा और ये वन हो जाएगा, तो ये जाएगा फोर पाई एक्स स्क्वायर। यहाँ पर कुछ नहीं करना है मेरे दोस्त, बहुत क्वेश्चन ही तो इजी था जी, बहुत इजी क्वेश्चन था। और यहाँ पर क्या करेंगे, पाई आर एक्स के मान रख देंगे तो ये हो जाएगा दस गुना दस, तो हो जाएगा आपका चार सौ पाई सेंटीमीटर, सेंटीमीटर क्यूब पर, है ना, सेंटीमीटर क्यूब पर सेंटीमीटर यह हो जाएगा। मतलब कि क्यों क्यों सेंटीमीटर लिखे हैं, थोड़ा सा बच्चा गड़बड़ा जाता है सेंटीमीटर, क्योंकि यह जो है ना वॉल्यूम जो है ना रेडियस के रिस्पेक्ट से बदल रहा है। जितना रफ्तार से रेडियस बढ़ते जा रहा है उसका वॉल्यूम उतने रफ्तार से बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, मतलब कि फुलाते जा रहा है ना। तो उसको यहाँ पर टाइमिंग नहीं किया गया है, यहाँ पर आपको रेडियस को मान लिया गया है with respect to radius, change volume with respect to radius, मतलब रेडियस पे आधार पे बना गया। ऐसे तो टाइम तो मान सकते हैं, क्वेश्चन टाइम पर आधार भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक क्वेश्चन बहुत मज़ेदार था, ये आपको एक मतलब कि जो एवरीडे लाइफ से जोड़ रहा है क्वेश्चन, बहुत एक क्वेश्चन, बहुत बहुत क्वेश्चन जो, जो बना रहे हैं हम लोग आज, तो बहुत मतलब कि कहें कि अपना लाइफ में जुड़ा हुआ जो घटना हम लोग लाइफ में घटा हुआ है उस आधार पर, तो इसलिए आपको बहुत अच्छा तरीका से समझ में आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन जो ले रहे हैं, दो मीटर ऊंचाई का आदमी, है ना, आदमी दो मीटर, ये सब थोड़ा लंबा लंबा लोग कुछ लोग होते हैं, तो दो मीटर के है ना, कह रहा है कि छः मीटर ऊंची बिजली के खंभे से, से दूरी, कह रहा है कि छः मीटर किलोमीटर पर आवर की समान चाल से चलते आ रहा है, मतलब कुछ खंभा का जो ना एकदम इससे रफ्तार से उसका बिजली खंभा से इसे चलते आ रहा है। तो उसी छाया की लम, लंबाई की वृद्धि ज्ञात कीजिए, उसी छाया की लंबाई की वृद्धि दर ज्ञात कीजिए। तो ध्यान देना जरूरी है कि इसको जो है ना जिस उसको देख रहा होगा, ये सब जानते हैं कि खंभा के तो रेट से मतलब कि आपको बदलने वाला नहीं है, क्योंकि वो फिक्स रहता है। बोलो खंभा के रेट से जो दर से जो समान चाल से जो चल रहा है तो उसको लग रहा है ना कि खंभा का जो, जो परछाई है वो बदलते आ रहा है। तो उसी तरह बता रहा है कि इसका जो मतलब कि व्यक्ति का परछाई में क्या बदलाव आ रहा है ये बताना है। तो I hope मेरे दोस्त समझ गए होंगे। आगे को बढ़ते हैं। तो देखिए एक बना दे रहे फिगर, आपको बहुत मज़ा भी आएगा फिगर देखिएगा तो। आप देखिए यह इसको क्वेश्चन को पहले आनंद लीजिए क्वेश्चन से। तो यहाँ से जो दे रहा है यहाँ पर क्या करिए, यहाँ पर ये आदमी है दो मीटर का, आइए आपका छः मीटर का खंभा है, यहाँ से इसका जो है ना एक्स मान लीजिए, यहाँ पर इसको वाई। और ध्यान देंगे दोनों आपको देखे दोनों जो खंभा है आदमी है तो दोनों लंबवत है नहीं, एकदम नब्बे डिग्री कोण बनाकर धरती पर खड़ा है। इसका मतलब कि यह दोनों जो है ना समरूप है, सिमिलर है। यह फिगर जो है पूरा फिगर ले लेंगे, इसका नाम तो देखा A B C P Q. तो जो ध्यान देंगे थोड़ा सा कि यहाँ पर ए बी सी जो है ना एकदम सिमिलर हो जाएगा पी क्यू सी का। और उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, इसका मतलब कि यह बाई इसका जो हाइट जो हो जाएगा यह छः छः बाई दो इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा आपका, यहाँ से यह हो जाएगा तो x plus y by y, तो ये कट जाएगा, तो तीन वाई इक्वल टू हो जाएगा एक्स प्लस वाई, तो हो जाएगा दो वाई इक्वल टू एक्स, मतलब कि यह आपको आ गया रिलेशन। इसका मतलब डी वाई, अब ध्यान देना जरूरी है मेरे दोस्त, इसका लंबाई जो है ना कि यह वृद्धि दर बता रहा है, मतलब किसका जो है छाया पार्ट जो है ना किस रेट से बढ़ रहा है। तो यहाँ पर निकालेंगे D Y by D x हो जाएगा टू इक्वल टू वन, तो D Y by D x यहाँ पर जो हो जाएगा वन बाई टू। अब कह रहे हैं ध्यान देंगे यहाँ पर इस तरह से नहीं दिया हुआ है, यहाँ टाइमिंग दे रहा है, तो यह आपका मिस्टेक मिस, गलती हो जाएगा। टाइमिंग से कनेक्ट करिए तो हो जाएगा D Y by D T is equal to D X by D T. तो इसका जो मान आपको क्या दिया हुआ है, इसका मान आपको दे दिया है, D by D X by D T के मान दिया हुआ है कि जो मतलब कुछ खंभा जो था उसका, उसको व्यक्ति जो देख रहा था कि उसका जो प्रतिबिंब लग रहा था कि बदल रहा था, वो दे दिया है कि छः किलोमीटर पर रफ्तार, छः किलोमीटर पर घंटा के दर से उसका परछाई में बदलाव आ रहा था। अब कह रहा है कि यह व्यक्ति के कितना बदलाव आएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा two D Y by D T is equal to, यहाँ पर जब रखेंगे यहाँ पर इसका D X by D T का मान छः, तो कट जाएगा, तो हो जाएगा D Y by D T equal to हो जाएगा तीन किलोमीटर पर घंटा से। तो कितना क्वेश्चन मज़ेदार था मेरे दोस्तों, यह क्वेश्चन बहुत अच्छा था। यह जैसे कि मान लीजिए कभी-कभी हम लोग जाते हैं, बाज़ार जाते हैं, कभी घूमने जाते हैं, है ना, टहलने जाते हैं, तो देखते हैं कि सूरज जब नि-, निकलता है या सुबह संध्या के समय हम जाते हैं स्कूल से, कोचिंग से जब पढ़ के आते हैं, तो देखते हैं कि क्या होता है जब बज-, बिजली के खंभा है, चाहे पेड़ के पौ-, है ना, पौधा हो, पेड़ हो, तो देखते हैं, चाहे घर हो, उसका परछाई हम लोग देखते हैं। तो कोई बच्चा सोचा भाई उसका परछाई कैसे बदल रहा है, थोड़ा थोड़ा देख लो, अपनों परछाई देख लिया जाए, मज़ा आ जाएगा, है ना। तो अपनों परछाई हम लोग देखने लगते हैं, उस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, अपनों परछाई हम लोग देखने लगते हैं। तो क्या करते हैं हम उस वह जो परछाई हम लोग देख रहे हैं।